Study I Q bank and S S C, शुरुआत से सफलता तक।
Hello friends and welcome to Study I Q Bank and S S C channel. Friends, मेरा नाम है सागर दुआ, स्वागत करता हूं मैं आपका दिल से स्टडी I Q के इस प्लेटफॉर्म पर। सो फ्रेंड्स, मैंने एक बात ठान ली है कि ग्यारह मिनट के अंदर आपको reasoning का एक कॉन्सेप्ट सिखाने वाला हूं। अब जो कॉन्सेप्ट मैं आज आपके लिए लेके आया हूं वो क्या है, आप मेरे स्क्रीन के पीछे देख सकते हैं। जी हाँ, तो वो है हमारा कोई सी भी डेट आपको दे रखी है ना कैलेंडर की, कोई सी भी डेट, एनी डेट, आप उसका डे निकाल सकते हैं। क्या निकाल सकते हैं? डे निकाल सकते हैं। यानी कि मैंने आपके सामने रखा, बताइए पंद्रह अगस्त नाइनटीन फोर्टी सेवन, यानी कि इंडिपेंडेंस डे जब था तो कौन सा डे था उस दिन? यस फ्रेंड्स, इस टाइप के सवाल एग्जाम्स में काफ़ी बार पूछे जाते हैं और कैलेंडर के इस टाइप के क्वेश्चन आने भाई सिंपल सी बात है, लाजमी है, आएंगे ही आएंगे। और जब वो आएंगे तो उसको कैसे डील करना है, आइए हम लोग सीखते हैं ग्यारह मिनट के अंदर। चलिए फ्रेंड्स, तो <clears throat> मैं आपको बताता हूँ। सपोज करिए मैंने आपके सामने एक डेट रखी थी और वो रखी थी नाइनटीन सॉरी पंद्रह, क्या रखा है फ्रेंड्स मैंने आपके सामने, पंद्रह है ना, पंद्रह और उसके बाद अगस्त नाइनटीन फोर्टी सेवन। ठीक है फ्रेंड्स, यही डेट रखी है, यही डेट रखी है मैंने, है ना। अब ये डेट कैसे निकालेंगे, तो इसके लिए मैं एक छोटा सा फॉर्मूला बताने वाला हूं। उस फॉर्मूले को अगर आपने समझ लिया then you are able to deal with any type of question ask in the exams. So friends, आप उस फॉर्मूले को समझ लीजिए, आप उस फॉर्मूले को समझ लीजिए और आंसर आप बिल्कुल बता सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ लिखवाना चाहूँगा, ध्यान से देखना। हर एक महीने होते हैं, महीने कितने होते हैं? बारह महीने होते हैं। और बारह महीने के अंदर जो पहला महीना कौन सा हो गया, जनवरी हो गया। तो सभी चीज़ें लिख लेंगे आप लोग, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, ठीक है, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। ठीक है, ये सब आपने लिख लिया। इतना सब आपने लिखने के बाद फिर आप बढ़े इधर की ओर कि हर एक मंथ का एक कोड होता है, हर एक मंथ का एक कोड होता है। और वो कोड क्या होता है फ्रेंड्स, वो कोड क्या होता है, उस कोड को आप लोग देखेंगे। वो कोड क्या होता है, इसका कोड है जीरो थ्री Zero three three six one four six two five zero three five. ठीक है friends, zero three three six one four six two five zero three five, zero three three six six one four six two five zero three five, zero three three six one four six two five zero three five. देखो यहाँ पे लिखा जीरो तैतीस जीरो पैंतीस छह सौ चौदह छह सौ पच्चीस। कितना इजी है। यहाँ पे भी सिक्स से स्टार्ट हो रहा है, यहाँ पे भी सिक्स से स्टार्ट हो रहा है, यहाँ पे जीरो तैतीस, यहाँ पे जीरो पैंतीस, कितना इजी है। सिमिलरली यहाँ पे अगर आपका रिमाइंडर देखो, अगर आपका रिमाइंडर जीरो आता है, ध्यान से एक चीज और ध्यान से देख लेना, अगर आपका रिमाइंडर जीरो आता है, अगर आपका रिमाइंडर वन आता है, टू आता है, थ्री फोर फाइव सिक्स, ये रिमाइंडर्स है, ये रिमाइंडर्स है। और अगर जीरो आता है तो आपको स्टार्टिंग में लिखना है वो वो कौन सा दिन माना जाएगा, संडे माना जाएगा। जीरो को संडे मानना है, वन को Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, ठीक है। उसके बाद संडे फिर आ जाएगा तो जीरो को हो जाएगा संडे। ठीक है फ्रेंड्स, इतनी चीजें आपने लिख ली। अब एक और चीज जो आपको समझनी है वो एक छोटा सा फॉर्मूला होता है जिसको आप लोग हिंदी में बोलते हैं सूत्र, ठीक है। तो वो फॉर्मूला क्या है, वो फॉर्मूला है last two digit of the year, ठीक है, plus last two digit of the year upon four, ठीक है, प्लस डेट, डेट कौन सी है, जोन सी भी डेट दे रखी हो, plus month code, plus month code, ठीक है फ्रेंड्स, इतना हो गया, इतना हो गया। अब अपॉन सेवन, ये और करना था, अपॉन सेवन। देखो इसके अंदर आपको ये चीज कैलकुलेट करवानी है फोर से डिवाइड करवा के, और यहाँ पे जो चीज आपको चाहिए ना वो चाहिए आपको क्वोशेंट, वो चाहिए आपको क्या, क्वोशेंट चाहिए। फ्रेंड्स समझ में आया क्वोशेंट क्या होता है? सपोज करो यहाँ पे कोई लास्ट टू डिजिट आपको दे रखी है सेवेंटी सिक्स, आपने उसको फोर फोर से डिवाइड करवाया, आपने उसको फोर से डिवाइड करवाया, सेवेंटी सिक्स की जगह मैं सेवेंटी फाइव ले रहा हूँ और आपने फोर से डिवाइड कराया, तो देखो जैसे आप फोर से डिवाइड कराएंगे तो फोर वन जा फोर और फोर सेवन फोर एट जा थर्टी टू, फोर एट जा थर्टी टू। अब रिमाइंडर क्या बचेगा, रिमाइंडर बचेगा तीन, लेकिन आपको अट्ठारह को ही लेना है, आपको तीन से कोई मतलब नहीं है। समझ में आ गया क्या बोला था मैंने क्वोशेंट का मतलब? ओके, फिर लास्ट में क्या बच के आएगा, लास्ट में बच के आएगा एक रिमाइंडर नाम की चीज, रिमाइंडर नाम की एक चीज बच के आएगी और वो रिमाइंडर ही आपका आंसर है। रिमाइंडर ये सारे बच के आएंगे zero one two three four five six. भाई जब आप किसी नंबर को सेवन से डिवाइड कराएंगे तो रिमाइंडर क्या बचेगा, यही तो नंबर बचेंगे zero one two three six तक ही तो बचेंगे, सेवन थोड़ी नहीं बन जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, इतनी बात सभी को समझ में आ गई? यस। अगर ये बात समझ में आ गई है तो फ्रेंड्स अब आप लोग रेडी। अच्छा एक चीज और समझ लेना, एक चीज और समझ लेना, नोट करके लिखना है यहाँ पे, नोट करके आपको एक नोट करके और लिखना है चीज, ठीक है। जनवरी and February, अगर ये वाला महीना दे रखा है, लेकिन ध्यान रखना कौन से महीने की, कौन से ईयर की बात कर रहा है। अगर एक लीप ईयर दे रखा है, अगर एक लीप ईयर दे रखा है और लीप ईयर के अंदर जनवरी और फरवरी के अंदर आपको क्या करवाना है, क्या करवाना है फ्रेंड्स, माइनस वन, यानी कि जो भी रिमाइंडर आएगा ना उस रिमाइंडर में माइनस वन करवाना है। अगर आपको लीप ईयर उठा के दिया गया है और लीप ईयर के अंदर भी जनवरी और फरवरी का महीना उठाया गया है। फ्रेंड्स समझ में आ गया? यानी कि अगर एक नॉर्मल ईयर है, नॉर्मल ईयर के जनवरी फरवरी में माइनस वन नहीं करवाना, सिर्फ लीप ईयर के जनवरी फरवरी में माइनस वन करवाना है। That's it. इतनी बात अगर आप समझ गए तो आपके आंसर आने स्टार्ट हो गए। और कहाँ तक आपके आंसर आने स्टार्ट हो गए? आपके आंसर स्टार्ट हो गए जैसे मैंने आपसे ये सवाल पूछा था, जैसे मैंने आपसे ये सवाल पूछा था तो आप आपके आंसर आने स्टार्ट हो चुके हैं। ध्यान से देखना, अगर आपने वो चीज़ को समझ लिया है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए अच्छे से, सभी लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और ये चीज़ अगर आपको समझ में आ गई है तो फिर आपको कोई नहीं रोक सकता, आप आराम से आंसर बताने स्टार्ट हो चुके हैं। लेकिन सभी के आंसर नहीं बता पाएंगे, लेकिन कुछों के मतलब कहाँ तक बता पाएंगे आप आंसर, मैं वो वो भी बता देता हूँ आपको कि सर आप लोग बता पाएंगे उन्नीस सौ है ना, उन्नीस सौ एक से लेकर उन्नीस सौ है ना उन्नीस सौ निन्यानवे तक। उन्नीस सौ एक क्यों बोल रहा हूं मैं, उन्नीस सौ ही बोल देता हूं ना पूरा, उन्नीस सौ से बता पाओगे आप, उन्नीस सौ से फ्रेंड्स, उन्नीस सौ से उन्नीस सौ निन्यानवे तक। ठीक है फ्रेंड्स, समझ में आ गया? अभी देखते हैं क्या क्या बताना है हमें। इसको मारो गोली, अभी ध्यान से देखना। यहां पे मिलता है आपको सैंतालीस, ये सैंतालीस मिलता है। आपने बोला last two digit of the year, last two digit of the year forty seven उठाया। फिर उसने बोला last two digit of the year upon four, ठीक है, last two digit of the year upon four, यही बोला था ना मैंने, यही लिखवाया था। प्लस डेट जो कि है पंद्रह, प्लस मंथ कोड अगस्त। अब अगस्त कौन से नंबर पे आता है? जुलाई सातवें नंबर पे और आठवें नंबर पे अगस्त आता है। तो फ्रेंड्स मैंने आपको एक फॉर्मूले वो बताए थे, code zero three three six one four six two five. Friends मैंने बोला है अगस्त, और अगस्त होता है देखो यहां तक हो गया zero one two three four five six seven eight. अगस्त के लिए कोड क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। अगस्त के लिए कोड क्या हो जाएगा, दो यूज हो जाएगा। अब इसको आप लोग सॉल्व कर लीजिए और आंसर आपके सामने आ जाएगा। इसको जैसे आपने सॉल्व किया तो ये बनता है इलेवन, फोर्टी सेवन और इलेवन बनता है फिफ्टी एट, फिफ्टी एट में दो जोड़ा साठ, साठ में पंद्रह जोड़ा तो बनता है पिचहत्तर, और पिचहत्तर को आपने सेवन से डिवाइड करवाया तो ये बन जाएगा सेवन टेन जा सेवेंटी, रिमाइंडर बचता है पाँच, और ये पाँच आपका आंसर है, यही पाँच आपका आंसर है। पाँच के लिए मैंने आपको क्या बताया था, मैंने आपको बोला था अगर रिमाइंडर पाँच आता है तो ये सारे आपके सामने रिमाइंडर लिखे हुए हैं, और रिमाइंडर मतलब पाँच मतलब क्या होता है, फ्राइडे होता है अपना आंसर, यानी कि उस दिन क्या था, फ्राइडे था फ्रेंड्स। इस इस तारीख को क्या था, फ्राइडे था। फ्रेंड्स समझ में आ गया आपने किस स्टेप्स में आपने आंसर बता दिया। एक छोटा सा स्टेप था, उसके अकॉर्डिंग आपने आंसर बता दिया। अगर इतनी बातें समझ में आ गई तो आप फिर आगे भी बढ़ सकते हैं, आप फिर आगे भी बढ़ सकते हैं। और मैंने आपसे अगर बोला, मैंने आपसे अगर पूछा ये सवाल कि जरा मेरे को ये बताइए आ, कि उन्नीस, यहाँ पे लिखा है मैंने दो जनवरी दो जनवरी उन्नीस सौ अस्सी को कौन सा दिन था, दो जनवरी उन्नीस सौ अस्सी को कौन सा दिन था, तो फ्रेंड्स आपका आंसर अभी तक आ जाना चाहिए था। दो जनवरी उन्नीस सौ अस्सी में कौन सा दिन था। बस आपको समझना क्या था, ये जनवरी उठाया गया है, ये जनवरी उठाया गया है और इस जनवरी को दस सेकंड या पंद्रह सेकंड के अंदर आंसर आ जाएगा। देखो जनवरी का महीना उठाया गया और उन्नीस सौ अस्सी क्या है, ये एक लीप ईयर है। अगर आपको ये चीज़ याद है जो मैंने आपको नोट करके लिखवाया था कि जनवरी फरवरी अगर लिया गया तो लीप ईयर, अगर किसी लीप ईयर का जनवरी फरवरी उठाया गया ना तो आपको लास्ट में माइनस वन करवाना है उस रिमाइंडर में से। तो फ्रेंड्स पहले तो आप बिल्कुल सेम का सेम चीज़ को फॉलो करिए जो आपको मैंने सिखाया था। देखो अस्सी प्लस अस्सी अपॉन फोर, यही चीज़ बताई थी, last two digit of the year plus last two digit of the year upon four plus date plus जनवरी क्या होता है जीरो अपॉन सेवन, तो फोर टू जाए यहाँ पे हो गया बीस, अस्सी और बीस होता है सौ, सौ होता है और दो होता है एक सौ दो, एक सौ दो को सेवन से डिवाइड कराएंगे तो ये बन जाएगा सेवन और थ्री टू सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, रिमाइंडर बचता है चार, चार बचता है रिमाइंडर। ठीक है फ्रेंड्स, है ना, यहाँ पे बच गया चार रिमाइंडर। अब यहाँ पे आपका आंसर थर्सडे नहीं है क्योंकि चार पे होता है थर्सडे, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि आपका आंसर अभी आपको माइनस वन और करवाना है क्योंकि उसने जनवरी उठाया था, जनवरी उठाया था लीप ईयर का, इसलिए माइनस वन और करवाना है। तो ये बन जाएगा थ्री, और थ्री पे कौन होता है फ्रेंड्स, थ्री पे कौन होता है फ्रेंड्स, वेडनेसडे होता है। आपका आंसर आ जाएगा। देखो थ्री पे कौन होता है, वेडनेसडे होता है। ठीक है फ्रेंड्स, अब इतनी बात तो सभी को समझ में आ गई, बस एक चीज और समझनी थी आपको, एक चीज और समझनी थी। अब मैं आपको एक होमवर्क देने वाला हूँ, एक आपको मैं होमवर्क देने वाला हूँ, यानी कि अब आप एक चीज तो समझ चुके हो कि उन्नीस सौ से, है ना, उन्नीस सौ निन्यानवे तक तो आपने आंसर बता दिए, लेकिन अगर मैंने आपको गलती से दो हज़ार वाले क्वेश्चंस दे दिए, दो हज़ार से यहाँ वाले दो हज़ार निन्यानवे तक के, दो हज़ार है ना, दो हज़ार एक से, हाँ दो हज़ार से दो हज़ार निन्यानवे तक के अगर मैंने आपको क्वेश्चंस दे दिए तब आपको दिक्कतें आएगी, तब आपको दिक्कतें आएगी, क्योंकि आपको मैंने जो चीज़ सिखाई है वो उन्नीस सौ से उन्नीस सौ निन्यानवे वाली सिखाई है, है ना। और अगर ये चीज़ दे दी तो बस आपको एक चीज़ समझ लेनी है, क्या, देखो एग्जामिनर जो सवाल पूछता है वो इन्हीं दोनों चीज़ों में से पूछता है, और ज़्यादा से ज़्यादा जो चीज़ें वो पूछ लेता है वो ये वाली पूछ लेता है कि अगर अट्ठारह सौ वाली चीज़ दे रखी है, अगर अट्ठारह सौ वाली चीज़ें दे रखी है तो फ्रेंड्स ये ज़्यादा से ज़्यादा पूछ लेता है। ठीक है, तो यहाँ पे यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना था, यहाँ पे आपको लिखना है ज़ीरो, ये तो ज़ीरो का ज़ीरो रहेगा, और इस वाले में क्या रहेगा, यहाँ पे आपको क्या करवाना है, माइनस वन और करवाना था बस।
इस वाले में माइनस वन और करवाना है, यानी कि सपोज करो अगर मैंने आज की तारीख पूछी और आज की तारीख क्या है, पाँच जून, पाँच जून और आगे क्या है दो हज़ार चौबीस। तो अब आपका आज कौन सा डे है, आप सभी लोग जानते हैं कि आज क्या है, आज वेडनेसडे है। और क्या हम लोग निकाल के दिखाएंगे कि आज वाला वेडनेसडे सही भी आएगा या नहीं। पाँच जून दो हज़ार चौबीस को क्या वेडनेसडे बिल्कुल सही आएगा? प्लीज़ चेकआउट करेंगे इसको हम लोग, ठीक है। बस यहाँ पे ध्यान रखना कि माइनस वन करवाना था, ये माइनस वन किस में करवाना है, ये लास्ट का जो रिमाइंडर बचा था ना उसे में माइनस वन करवाना है फ्रेंड्स, ठीक है। और यहाँ पे जीरो रहेगा और यहाँ पे क्या रहेगा, यहाँ पे रहेगा प्लस का दो। अगर आपने इतनी बातें ध्यान में रख ली तो आप अब एग्जाम वाले क्वेश्चन तो आराम से डील कर लेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। ध्यान से देखना, पाँच जून दो हज़ार चौबीस। तो मैंने बोला था last two digit of the year, आपने उठाया ट्वेंटी फोर को, फिर ट्वेंटी फोर अपॉन फोर, ठीक है, ये उठा लिया, प्लस डेट पाँच तारीख, और फिर जून, जून का महीना, जून का क्या था वो कोड, जून का कोड क्या था zero three three six one four. जून आता है छठे नंबर पे और चार आया हमारा छठे नंबर पे, क्या है चार, तो हमने यहाँ पे उठा लिया इसको, ठीक है फ्रेंड्स। फोर सिक्स जो ट्वेंटी फोर, चौबीस और छः होता है तीस, तीस और नौ होता है थर्टी नाइन। ये बन चुका है फ्रेंड्स। थर्टी नाइन को सेवन से डिवाइड करवाना है क्योंकि ओवरऑल को आपको सेवन से डिवाइड करवाना था। तो सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, रिमाइंडर बचता है चार। अब आप कहेंगे सर चार तो होता है थर्सडे, चार तो होता है थर्सडे, लेकिन अपना तो आंसर वेडनेसडे है। आज का दिन क्या है, वेडनेसडे है। तो ये वेडनेसडे कैसे बन सकता है फ्रेंड्स? क्योंकि मैंने आपको एक बात और बताई थी कि अगर दो हज़ार से दो हज़ार निन्यानवे के बीच का कैलेंडर है, पहली चीज़ तो आप ये देख लेना दो हज़ार चौबीस एक लीप ईयर है, लेकिन उसने जनवरी और फरवरी नहीं उठाया था। अगर यहाँ पे वो जनवरी उठा लेता ना तो आपको एक माइनस वन और करवाना पड़ता, लेकिन उसने जून उठाया तो इसलिए माइनस वन नहीं करवाना पड़ेगा। लेकिन फ्रेंड्स ये वाला तो माइनस वन करवाना ही पड़ेगा ना, क्योंकि ये जो ईयर था दो हज़ार चौबीस ये तो इस इस पीरियड के अंदर लाई कर रहा है ना, इसलिए आपको माइनस वन और करवाना था। तो जिसमें से आपका माइनस वन जैसी होएगा ये बन जाएगा तीन, और तीन पे क्या होता है वेडनेसडे होता है, जो कि परफेक्ट आंसर है। फ्रेंड्स अगर इतनी बातें आपको समझ में आ गई है तो अब आप कोई सा भी डेट उठा के इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। बस ध्यान रखना इस चीज़ को आप अच्छे से नोट डाउन कर लीजिए, इस चीज़ को आप अच्छे से नोट डाउन कर लीजिए, क्योंकि मेन चीज़ आपके सामने ये थी, ये चीज़ थी और एक वो जो फॉर्मूला था जो मैंने आपको बताया था, ठीक है फ्रेंड्स। अब अगर मैंने आपसे एक सवाल पूछा, मैं आपको एक सवाल दे रहा हूँ, इसका आंसर आप लोग मेरे को बताएंगे। सपोज करिए मैंने आपके सामने रखा बारह, मैंने आपके सामने रखा एक क्वेश्चन, उसमें रखा मैंने बारह अप्रैल दो हज़ार अट्ठाईस को कौन सा डे होगा, ये सवाल मैंने आपसे पूछा। और एक और सवाल मैंने आपसे पूछा, तो बताइए कि पाँच जनवरी पाँच जनवरी दो उन्नीस सौ उन्नीस सौ छप्पन में कौन सा दिन होगा, ठीक है फ्रेंड्स। और एक और मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा कि ग्यारह ग्यारह अगस्त ग्यारह अगस्त दो हज़ार दो हज़ार बयासी को कौन सा दिन होगा? इसके तीनों के आंसर आप लोग मेरे को कमेंट सेक्शन में बताएंगे। और ऐसे ही मैं आपके लिए ग्यारह मिनट के अंदर चीज़ें समझाता हुआ आता रहूंगा, वापस कुछ ना कुछ लेके आता रहूंगा, जिससे कि आपको ग्यारह मिनट में मैं एक कॉन्सेप्ट बता के जा पाऊँ। आपके चैप्टर तो ऐसे ही खत्म हो जाएंगे फ्रेंड्स, बस आपको डेली जुड़ना है मेरे साथ। ठीक है फ्रेंड्स, तो thank you so much class and have a wonderful day ahead. यही टिप्स और ट्रिक्स को आप अपने दोस्तों से भी शेयर करिए, उनको भी बताइए कि ये चीज़ देख लीजिए, हमने आपसे भी बढ़िया सीखी हुई है, ऐसे ऐसे करके आप उनको बताना। ठीक है फ्रेंड्स, तो thank you so much class. इसके आंसर कमेंट सेशन में आप लोग मेरे को पोस्ट कर दीजिएगा, मैं हर एक का कमेंट पढ़ूंगा। Thank you so much and have a wonderful day ahead. Bye bye, love you all.
Study I Q bank and S S C, शुरुआत से सफलता तक।